हेलो एवरीवन, आप सभी के मेरे यूट्यूब चैनल संध्या kitchen में स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं नगेट्स और ये है bread potato Nuggets, जिसको बनाना बहुत ही आसान है और ये झटपट नाश्ता तैयार भी हो जाता है, बच्चों को बहुत ही पसंद भी आता है, बहुत ही टेस्टी, क्रंची और स्पाइसी ये नगेट्स बनता है। देखिए अंदर से एकदम क्रीमी क्रीमी, ऊपर से एकदम क्रंची। इसको आप खट्टी मीठी चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है। Bread potato Nuggets सभी को बहुत ही पसंद आता है, बच्चों को बहुत ही टेस्टी लगता है ये नाश्ता। आप मेहमानों को भी बना के खिला सकते हैं। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ मैंने सात से आठ बॉयल्ड आलू लिया है, यहाँ ब्रेड क्रम्स मैंने रखा है, थोड़ी सी सेवई मैंने रखी है, मोटी सेवई, एक कप मैदा लिया है, एक कप मैंने चीज़ ग्रेट करके रखा है, दो चम्मच काली मिर्च पाउडर है, दो चम्मच चाट मसाला और दो चम्मच चिली फ्लेक्स मैंने लिया है, नमक स्वाद अनुसार और तीन बड़े चम्मच मैंने चावल का आटा लिया है। तो चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ मैं एक बड़े बाउल में बॉयल्ड आलू को मैश करूँगी। इसको आप ग्रेट करके भी बना सकते हैं। बहुत ही टेस्टी ये नगेट्स तैयार होते हैं। बहुत ही टेस्टी ये नगेट्स तैयार होता है, जो बहुत ही क्रीमी स्पाइसी। इसमें हम थोड़ा सा चाट मसाला डालेंगे, थोड़ी सी काली मिर्च डालेंगे, इसमें दो चम्मच हम चिली फ्लेक्स डालेंगे, इसमें नमक स्वाद अनुसार हम डालेंगे। अब इन सबको एक साथ हम मिक्स कर लेंगे। बहुत ही टेस्टी ये नगेट्स लगते हैं। नगेट्स खाना सबको बहुत ही पसंद भी आता है। इसमें थोड़ा सा चावल का आटा मिक्स करेंगे, दो से या तीन चम्मच, जिसे बहुत ही क्रिस्पी तैयार होता है, ये कुरकुरा तैयार हो जाएगा। अब मैं इसमें जो मैंने एक कप चीज़ ग्रेट करके रखा था इसमें मैं मिक्स कर दूँगी। जैसे नगेट्स जो है मेरा बहुत ही क्रीमी क्रीमी लगता है अंदर से खाने में और चीज़ से भरा है तो सबको पसंद भी आता है। अब यहाँ हम मैदे का घोल तैयार करेंगे। इसमें हम थोड़ा सा नमक स्वाद अनुसार डालेंगे और थोड़ी सी काली मिर्च और थोड़ा सा चाट मसाला। इस सबको हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल के गाढ़ा घोल तैयार कर लेंगे। ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए। इसमें डिप करके हम फ्राई करेंगे और थोड़ा सा हम पानी इसमें मिक्स करेंगे और इसका हम घोल तैयार करेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी हम मिलाएंगे। देखिए घोल तैयार हो गया है। अब हम इसका नगेट्स बनाना शुरू करते हैं। या मैं थोड़ा थोड़ा आलू का जो मिश्रण मैंने तैयार किया था लेके और इस तरह से मैं रोल कर लूँगी। थोड़ा सा मोटा मोटा ही रोल करना है।
इसका रोल जो है थोड़ा सा मोटा ही रहेगा, जिससे उनको ब्रेड के अंदर फिल करने में आसानी रहेगी और टेस्टी भी लगेगा खाने में। देखिए अब सारी ये मैंने Nuggets तैयार कर लिए इसको मैं दस मिनट तक फ्रीज में रख दूँगी। और यहाँ मैंने ब्रेड लिया है, ब्रेड को मैं किनारे किनारे से कट करके रख लूँगी। इसी तरह हम सारे ब्रेड का जो किनारे के हिस्सा जो ब्राउन है उसको हम निकाल के कट करके रख लेंगे। यहाँ मैंने Nuggets को फ्रिज में से निकाला है और इसको ब्रेड में मैं फिलिंग करूँगी इसका। और इसको एक बॉल की तरह मैं तैयार करूँगी। इस तरह लड्डू की तरह हमको बाँध लेना है। और इसको थोड़ा सा मैदे घोल लगा लगा के इसको हम आप थोड़ा सा पानी में डिप करके इसको फिलिंग इसका भर सकते हैं, जिससे आसानी से हो जाए, लड्डू की तरह ये बन जाते हैं पूरे। एकदम बॉल बॉल छोटा छोटा बॉल तैयार हो जाता है ये। इसको bread potato बॉल भी बोलते हैं, चीज़ी बॉल भी बोल सकते हैं आप इसको। यहाँ मैंने सारे Nuggets को एक एक करके ब्रेड में फिलिंग करके इसका बॉल में मैंने तैयार करके रख लिया है। बहुत ही टेस्टी ये लगता है खाने में। इसको आप रोल करके भी आप बना सकते हैं। यहाँ देखिए मैंने एक ब्रेड लिया और इसमें थोड़ा सा मैदे का घोल मैं लगाई हूँ और इसमें जो फिलिंग जो है Nuggets का फिलिंग जो है इसमें भरेंगे हम और इसको रोल करके तैयार कर लेंगे। ये देखिए Nuggets का रोल जो है तैयार हो गया है। थोड़ा थोड़ा जो ब्रेड जो खुल जाती है इसको आप थोड़ा सा मैदे का घोल लगा सकते हैं। ये देखिए मेरे सारे जो ब्रेड बॉल्स और रोल्स तैयार हो गए हैं। अब मैं इसको फ्राई करूँगी। यहाँ मैं मैदे के घोल में और थोड़ा ब्रेड क्रम्स मैंने रखा था उसमें और ये मैंने यहाँ पे ऑयल गरम करके उसमें मैं फ्राई करूँगी। अब मैं एक एक करके सारे जो फ्राई करते जाऊँगी। अगर आपके पास ब्रेड क्रम्स नहीं है तो मोटी वाली सेवई में भी आप डिप करके इसको फ्राई कर सकते हैं। इसे भी बहुत ही ऊपर से क्रंची और अंदर से क्रीमी लगता है। बहुत ही टेस्टी Nuggets तैयार होते हैं। बच्चों तो खाने में बहुत ही मज़ा आता है। देखिए मैं Nuggets जो है थोड़ा सा मैंने बड़े बड़े बनाए हैं। मार्केट में जो Nuggets मिलते हैं वो थोड़ा सा छोटे छोटे होते हैं। ये मेरे सारे Nuggets जो है फ्राई हो रहे हैं। इसको लो टू मीडियम फ्लेम पे इसको हमको फ्राई करना है। बीच में भी थोड़ा सा हाई भी हम कर सकते हैं, लेकिन इसको मीडियम फ्लेम पे इसको फ्राई करेंगे। देखिए कितने क्रंची और क्रिस्पी लग रहे हैं ऊपर से। इसको हमको चम्मच की सहायता से धीरे धीरे इसको हमको सारे एक एक Nuggets को उलट पुलट करके इसको फ्राई कर लेना है, चारों ओर से सेक लेना है इसको, जिससे ऊपर से थोड़ा सा क्रंची क्रंची और अंदर से क्रीमी लगे। Nuggets खाने में सबको बहुत ही टेस्टी लगता है। और यहाँ मैंने थोड़ा सा बड़े बड़े Nuggets बनाए, जिससे बच्चों को खाने में बहुत ही मज़ा आता है। मार्केट में बहुत छोटे छोटे Nuggets मिलते हैं। ये देखिए मेरे सारे जो फ्राई हो गए हैं, एकदम गोल्डन ब्राउन तक मैंने इसको फ्राई कर लिया है। देखिए कितने क्रिस्पी और स्पाइसी और टेस्टी कुरकुरे ये Nuggets तैयार हुए हैं।
बहुत ही क्रंची और क्रीमी ये नगेट्स तैयार होते हैं। देखिए ऊपर से मैंने जो सेवई में डीप करके मैंने फ्राई किया है तो इससे भी बहुत ही क्रंची लगता है। आपके पास अगर ब्रेड क्रम्स नहीं है तो आप सेवई में भी डिप कर सकते हैं। देखिए अंदर से कितने क्रीमी क्रीमी, ऊपर से एकदम क्रंची है। बहुत ही स्पाइसी टेस्टी ये आपका नगेट्स तैयार होता है। इसमें मैंने जो चीज़ डाला उससे ही क्रीमी क्रीमी स्वाद आता है। तो आप गर्मा गर्म चाय के साथ सर्व कर सकते हैं और बच्चों को बना के इसको आप खिला सकते हैं। बच्चे तो बहुत ही खुश हो जाएँगे। ऊपर से एकदम क्रंची है, अंदर से एकदम क्रीमी क्रीमी स्वाद आता है। इसमें मैंने जो चीज़ जो मिक्स किया उससे बहुत ही टेस्टी स्पाइसी ये लगता है। इसको आप खट्टी मीठी चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। Bread potato Nuggets तैयार हैं। आप इसको एक बार घर पर ज़रूर बनाइएगा और मेरी वीडियो को लाइक से और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, जिससे और भी आगे रेसिपी की नोटिफिकेशन मिल सके।